Hello students, स्वागत है आपका UPSC VDS में जिसमें हम पढ़ रहे हैं Vision IAS का PT 365 या पॉलिटी का है जिसमें हमने part 1st, 2nd और 3rd को कम्प्लीट कर चुके हैं या part 4 पढ़ेंगे जिसमें कुछ टॉपिक को कम्प्लीट करेंगे इसमें आता है पहला टॉपिक राष्टी नागरिक रजिस्टर सुर्खियों में क्यों रहा कैग कैग ने असम में NRC अपडेशन परियोजना के लिए लॉजिस्टिक संबंधी विवस्थाओं के अनुपालन ओडेट पर रिपोर्ट जारी किये है इसमें NRC को अपडेट करने म देटा से छेड़ चार से जुड़े जोखिमों के बारे में बताए गया है इसमें क्या है क्यूए सुर्ख्यों में रहा है असम में NRC अपडेशन परियोजना के लिए लॉजिस्टिक संबंदी विवस्थाओं के संबंदम coração है जो देटा से छेड़ चार से जुड़े जोख प्रवासियों के पहचान करता है क्या है ए यह एक आदिकारिक रिकौरड बारत के बैद नागरिक है उनके सन्बंद में और यह पूरे पाकिस्तान अ बांगलादेंस जो जिसके नाम से जाना जाता है उसे के प्रवासियों के पहचान करता है बर्तवान में असम एनार सी तयार करने वाला एक naar राज्य है इसे पहली बार 1924 अप्डेट किया गया था ता बैल to करण और राष्टी पहचानपत्र जारी करना नियम 2003 के प्रावधानों के तहट अपडेट किया गया एनर्सी को नागरिक्ता अधिनियम 1955 तथा नागरिक्ता नियम 2003 के तहट अपडेट किया गया आसम एनर्सी में केबल उनी लोगों वा उनकी वंस्गों को भारती नागरिक माना गया है जिनके नाम 24 मार्च 1971 तक किसी मददाता सूची में या उन्नेश विंक्या उनके एनर्सी में मौझूद हैं आसम एनर्सी के उत्पत्ती 1985 के एसम संजोती में मानी जाती है एनर्सी में किसी वेक्टी का नाम सामें लई होने का मतलब यह नहीं है कि उसे घुबिदेशी घुशत कर दिया जाएगा जिन बेक्तियों के नाम एनर्सी सूची में नहीं है उनकी पास विदेशी विश्यक अधिकरण की समक्ष अपना पक्ष रखने का विकल्प मौझूद है एनर्सी को नागरिकता दिनी मुनी शपचपन और राश्टी पहचान पत्र अधिन्या में नागरिकता 2003 के तहएप इसको अपडेट किया गया है अब इससे सम्मंदित तथ क्या है नागरिक्त मानदर्ण अधिसूचित किये गए हैं किसके अंतरगत इसके प्रोवक प्रावधान है पहला ग्राय मंतराले ने ऐसे लोगों के लिए मानदर्ण जारी किये हैं जो तब आवेक्स थे जब उनके मात पिता ने भारती नागरिक्त का त्याग कर दिया था लेकिन अब वे वेक्स हो गए है और अपनी भारती नागरिक्त को फिर से प्राप्त करना जायते हैं नागरिक्त अदिनियम 1955 के तहट कोई वेक्ति जो अपनी नागरिक्त का त्याग करता है उसका प्रते का वेक्स वालक भी भारत का नागरिक नहीं रहेगा अगर कोई व्यक्ति नागरिक्ता त्याग कर देता है तो उसका व्यक्ति में उसका बच्चा भी नागरिक नहीं रहेगा हालकि ऐसा कोई भी वालक ब्यक्सोने की एक वर्स के भीतर यह घुशना कर सकता है कि वह भालती नागरिक्ता फिर जे प्राप्त करना चाह सकता है योग घेटर का समारिश चे पहर्शग दो वहजार पाच में सनसोधन किये गए था भारती नापिरक्टा का Kती चंप मेघनी त्यारं भारती में आत्यार आ के बहुत्ति के उड़ुराहियर्ता कों और जी चैनेदेश खारके सारमाने निवर में था Тर कि Exam समाप्ति के आने तरीके कौन कौन से हैं पहला धोका दढ़ी आदी के माध्यम से नागरिक्ता प्राप्त करने पर सरकार नागरिक्ता से बंचित कर सकती है दूसरा यदी कोई स्वेक्षा से दूसरे दिस की नागरिक्ता प्राप्त कर दीता है तो उसकी भारती नागरिक्ता समाप्त कर दी जाती है अब आगला टॉपिक देखते हैं प्रत्यायोजित बिधान यह सुर्खियों में क्यों रहा है हाली में सुप्रिंग कोट ने एक मामले में यह नड़ा दिया है कि कैंद्र और राज्यों के लिए प्रत्य योजित बिधानों की सक्तिया मूल कानून द्वारा दी गई सक्तियों से अधिक नहीं हो सक्ति क्या कहा सुप्रिंग कोट ने कैंद्र और राज्यों के प्रत्य योजित बिधान की सक्तिया मूल कानून द्वारा दी गई सक्तियों से अधिक नहीं हो सक्ति यदि ऐसा होता है तो यह अधिकारिक्ता है और उन्हें प्रभावी नहीं होने दिया जा सकता बल्लब ये तो प्रत्यायुजित बिधान को मूल कानून की सक्तियां आधिक नहीं हो सक्तियां दूसरा अगर ऐसा होता है तो उसे प्रभावी नहीं किया जाएगा इससे सम्मंदितत है सुप्रिंग कोट के निर्णे के उनसा प्रत्य विजद बिधान को मूल कानून के दाइरे से बाहर नहीं जाना चाहिए यदि ऐसा होता है तो यह अधिकार तीत है और इसे प्रभावी नहीं होने दिया जा सकता है सुप्रिंग कोट ने कहा है कि केंद्री और राज प्राधिकर्णों दौरा बनाएं गए नियमों को अपने मूल संसदी कानून की जगे लेने वाला नहीं बलकि उनका पूरक होना चाहिए प्रत्य विजद बिधान क्या है उसके बारे में दिखते है यही कैसी पिक्रिय है जिसके मादम से कारकारी प्राधिकर्ण को कानून बनाने के लिए मूल कानून द्वारा सक्तिया प्रदान की जाती है एक कानून उनका मूल कानूनों के प्राधन को लागू करने और परसासित करने के लिए बनाये जाते है इस परकार संसर मुल कानून की सहायता से अन्य संसाओं को प्रयात्य आउजित बिधान की पिक्रिया द्वारा कानून और नियम बनाने में सक्षम बनाती है भारत के सम्मिधान की अनुसार कानून बनाने की सकते हैं बिधाईका को दे गए हैं जबकि कारपालका के पास कानूनों को लागू करने की सकती है भारती सम्मिधान में जो कानून बनाती है बहें बिधाईका की द्वारा और लागू को न करता है कारपालका समय की कमी के कारण बिधाई के खुद को नीतीक light मामलों तक ही सीमित रखती हैं, संसद पर जो करने का दवाब होता है उसको कम करने में इसका अबजЕक्ट है, बिकेंद्रिकरत और छेत्रक बिसिष्ट नियम बिनिमय बनाने में सहायता करना संसो द्वारे नई अधिनियमों की पारित होने की पृतिक्षा किये विना सरकार को कानून बनाने में सक्षम बनाना आधनिक प्रसासन की बड़ती जिटलताओं को देखते हुए आविशक्ता पढ़ने पर अलग-अलग प्राधिकर्णों को अधिक अधिकार प्रदान करना निम्लिकित परिस्तितियों में प्रत्योजित बिधान अमान नहोगा जो इसमें अमानिक की बात कही गई है तो उसमें पहला यदि मौलिक अधिकार हो या भारती सम्मेदान के किसी प्राधान का अलंग-खन किया हो यदि मौले का दिकार हो या पर भारती समिदान के किसी प्रावधान का लंगन क्या हो तब इसका यह हमान नमाना जाएगा दूसरा यदि नियम बिनमय मूल अधिनियम के प्रावधानों के दायरे से बाहर है या मूल अधिनियम के मूल प्रावधान के अनुरूप नहीं है या पेनियम मूल प्रावधान के दायरे में है या उसके अनुरूप नहीं है यदि कारपालका कि बस उक्तिनिया में विन्यमा को बनाने की विधाई चमता नहीं है यदि मान माने और बिना किसी कारण से प्रत्याउजद विधान का प्रावधन कर दिया गया है उसे रद किया जा सकता है भूत लक्षी प्रभाव वाले किसी प्रित्ययोजद विधान का प्रावधान नहीं किया जा सकते यदि मूल अधिनियों में ऐसा करने का प्रावधान है तो वह मानने होगा सुप्रीम कूट ने निर्णा दिया है कि विधाही का अपने अनिमार विधाही कारियों को कारपाल का को नहीं सौप सकती। अपर पढ़ते हैं पंचायतों के सम्द्ध पंचायत उपबंद अधिनियम 1996 सुर्खियों में क्यों रहा है? अधिनियम 1996 या पेशा को लागू करने के लिए नियमों को अधिसूचित किया गया। पेशा की अंतरगत ग्राम सभाओं की मुख सकती हैं कौन-कौन सी हैं? पहले नमबर तो यह देखती हैं। पहला भूमी अधिकरण के मावलों में अनिवार परामर्स की सकती। अनुसूचित छित्रों में दूसरी लोगों दोरा भूमी की खरीद को रोकने और बेंची गईया हस्तान अंतरग भूमी पर पुना कबजा दिलाने की सकती। दूसरा, विकास पर यूजनाओं की काण प्रभावित लोगों की पुनर्वास पर नर्वाहाली और गोण खरीजों ही तूँ, पूर्वेक्षण, लाइसेंस, खन, पट्टे की पूर्व मंजूरी की सकती। तीसरा, सराप की विक्री खपत को बिने में तुप्रिती बंदित करने, ग्रामीड वाजारों की प्रभंधन एवं अनुसूचित जिंजातियों को दिये जाने वाली रण को नियंतित करने की सकती। चोथा, सामाजिक छित्र में कारेरत था, इस्थानी योजनाओं से संस्थाओं इवं कार्मिकों पर नियंतर की सकती। पांच मा लगुजल निकायों की प्रभंधन और गौण बन वपच की स्वामित्य की सकती। यह इसके अंतरगत सकतिया प्रमुख है। इससे पेशा से सम्मद्धित जो अन्न तथ हैं, इस कानून से सम्मद्धित उसको देखते हैं। पेशा नियमों को अधिसूजित करने के साथ ही 36 गड़ इस प्रकार की नियम बनाने वो पेशा कानून को लागू करने वाला देश का सात्वा राज्य बन गया है। इससे पहले पेशा नियम को लागू करने वाली राज आंदरप्रदेश, गुजरात, हेमाचल प्रदेश, महराष्ट, राजस्थान, टेलंगाना है। यह अधिनियम सम्मिधान की भाग 9 के प्रावधानों को अनुशुद 241 के अंतरगत आने वाले 10 राज्यों के अनुशुचित छेत्रों में लागू करता है। भाग 9 कंचायतों से सम्मंदित हैं इस सम्मंदित में अनुशुचित 241 को अनुशुचि 5 के साथ पढ़ा जाना चाहिए। इस 10 राज्य हैं आंद्रप्रदेश, 36 गड, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, जारकर्ण, मद्रप्रदेश, महराष्ट, उडिशा, राजिस्थान और तेलंगाना हैं। पेशादिनीम के विसेस्ता हैं क्या क्या हैं? पृठागत कानुणों के अनुरूप पंचायतों के संबन्द में राज्यो दोरा बनाए जाने वाले कानुण जन्याती ये समुदायों के पृथागत कानुणों उनकी सामाजे के वं आर्थिक धार्मिक पृथाओं तथा साम दायक संसाधनों के पारंपरिक प्रमदन की पद्धितियों की अनुरूप होंगी। होगा इसके तरिक्त उसके पास सभी सामाजिक छेत्रकों में सनस्थानों और इवं पदाधिकारियों पर अरूर इस थानिय यह उज्ञाव पर नेंतर रखने की सक्तियां भी होगे प्रतिक गिरामसभा लोगों की परंप्राओं और इत्रिवाजों उनकी सांस्कृतिक पहचा साथ ही पंचायत के सभी इस तरह पर अध्यक्ष किपत पर भी अनुसूचित जन्जातियों के लिए आरक्ष्य थूंगे सुर्खियों में रहे न्यूज कौन कौन सी रही है लाव कपत ऑफिस और प्रॉफिट जारक्षिंड की राजपालने को समय पूर्वे लाव कपत धारन करने के लिए मुख्यमंत्री को विधायक की रूप में आयोग ठहराए जाने का मावला भारती निर्वाजन आयोग को भे किया गया है समय ऑफिद या राज्य सरकार के अधी रही हाल्य की आधाय के लिए असे पदों लौज को लभ कपत नहीं माना गया है जिनने संसत के कामणुन दौरा आलाविकारी पद भंखुषित किया है लाई की पत के समद में आयोग घता की नरधारन का पष्ण राष्ट पती और राज़िपाल को भेजे जाने का प्रावधन है हाला कि उन्हें इस मामली में चुनाव आयोग कि राय प्राप्त करनी होती है उसी अनुरूबे नर्णे लेते हैं यह लाप किववत के संदर्व में है जो जारखंड के राज़िपाल के संदर्व में आया हुआ था संसे सदस स्थानी छेत्र विकास MPLATS नियम के बारे में Members of Parliament Local Area Development Scheme Rules के संदर्व में यह चर्चा में रहा है बित्मंत्राले ने संसे सदस से स्थानी छेत्र विकास MPLATS नियम में संसुधन किया है संसुधन के संदर्व में जिसके तहर MPLATS नियदी पर जमा होने वाले वियाज को भारत की संचित नियदी में जमा किया जाएगा इससे पहले इस नियदी को अर्जित वियाज को MPLATS खाती में जमा किया जाता था इसका उप्योग विकास परियुजनाओं के लिए किया जाता था प्रिश्तावी संसोधन का उद्धिस निधियों का समय पर आवंटनों को सल उपियुक सुनिश्चित करना है MPLATS को 1993 में सुरू किया गया था एस आंसिदों को इस्थानिय इस तर पर महसूस की गई जरूरतों के आधार पर पुंजियत प्रक्ति के विकास कारियों को संपन्य कराने की सिफारिश का अधिकार देता है इसके तहट प्रतेक सांसत को 5 करोड रुपे प्रतिवर्स की दर से 2.5 करोड की रुपे की दो किस्तों में फंड जारी किया जाता है प्रतेक वर्स सांसत को निमलेखे तनपात में इस निधी से कारिकी सिफारिश करनी होती है पहला अनुसूचित जाती या एस सी की आवादी वाले छित्रों में एमपिलेट्स निधी का कम से कम 15 पिर्शत और अनुसूचित जन जाती की आवादी वाले छित्रों में एमपिलेट्स निधी का 7.5 पिर्शत MPLATS के अंतर के निधियां ब्यपकत नहीं होती, इसका उप्योग नहीं होने पर भी निधी वैसे ही रहती है जिला इस तर पर इस योजना के तहट कारेओं के समगर समनवै और परिविक्षण के लिए जिला परादीकर्ण जिम्मेदार हैं यह MPLATS से संबंदित है, जिसमें जो इसका पैसा पहले इसके खाती में जमा होता है, वह समचित निधी में जमा किया जाएगा, इससे संबंदित है, चर्चा में रहा है National E-Bidhan Application, National E-Bidhan Application क्या है? National E-Bidhan प्रडाली को भारतीय को नागरिकों और विधान मंडलों के सदस्वों के ओपियोग के लिए बिक्सित किया गया है, यह नागरिकों और विधान मंडलों के सदस्वों के लिए, इसमें विधाई निकायों से संबंदित कारेों और डेटा को ओन्लाइन उपलबद करा यह विधान को नैस्टनल यह विधान एप्लीकेशन के रूप में पुना नामित किया गया है संसदी कार मंत्राला ने नैस्टनल यह विधान को सभू करने के लिए एक नूडल मंत्राला है इसका लक्ष तेज की सभी विधाहिकाओं को एक मंच पढ़ लाना ताकि एक विसाल बेटा डिप ऑज़ोर्ट्री का निर्माड किया जा सके यह विभेज ने राज्य विधान समावों से संब्सूचना को सूव विवस्थित करने और दिन-प्रती दिन के कामकाज में कागज के उपियोग को समाप्त करना है जिलों का निर्माड एवं उत्पादन हाली में सकती होती है तो राज सरकार में नहें екत होती है कि ச बिद्धन concern सभा में एकarुन पारित क्रिया कि बल एक आदेस जारी कर नई ढर्डिक का नमाल यह विक्टन कर सकती है कि इसकी डिसूचना को राज़पत्र में अधुसूचत किया जाता है इस मामले में केंद सरकार की कोई भूमका नहीं होती हाला कि किसी जिले या रेलवे स्टेशन के नाम परिवर्दन करने के लिए केंद सरकार की अनुमति आवशक होती है हाली में पश्य मंगाल में जो साथ नई जिले हैं उनके सम्मन्द में दिया किया जिसमें या इस सक्ती तुराज सरकारियों की होती है लेकर जब कोई रेलवे स्टेशन या जिले का नाम परिवर्टन किया जाता है तो इसकी सक्ती के अंद सरकार के पास होती है कि अनमति आविश्यक होती हैं विधांसवा अध्यक्ष की सकतियों की संदर में हालियों में सुप्रिम कोड़ ने दलबदल के समन्द में एक महत्पूर निर्ना दिया सुप्रेंग कोट के अनसार दल बदल से सम्माने समयधान की दसभी अनसूची किसी विधायक की बुर्ध एक आयोगता याचका करनर नयकरती समय विधानसभा अध्यक्ष और उस विधायक की पूरी विधानसभा सदस्य की दर्जे को समाप्त नहीं कर सकते 2014 में बेहार विधानसभा अध्यक्ष ने दसभी अनसूची की तहट ना किवल कुछ विधायकों को आयोगता खुसित कर दिया बलकि उनके पूरी विधायक का दर्जा भी समाप्त कर दिया था कि हो तो होलोलन बनाम जलोय हूँ और अन्य उन्नी सुबानवे बाद में सुप्रीम कोट ने नर्णा दिया था कि दसभी अनसूची की तहट अध्यक्ष की सकती का नियाएक पूर्णावलोकन के अधिने राजवासा पर संसदीय समीती समीती का गठन 1976 में राजवासा अधिने 1963 के तहट किया गया इसका गठन ग्रह मंत्री ग्रह मंत्री इसकी अध्यक्षता करता है यह समीती राश्टपती की समख्च अपनी रिपोर्ट पर स्थुत करती है सौपे गए आदेश या कारे अधिकारे को देशों के लिए हिंदी के उपयोग में हुई प्रक्ति की समीच्छा करना साथ ही अधिकारे क संचार में हिंदी के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए सिफारिस करना है पूर्वत्तर परिशत के संदर्व में प्रधान मंत्री ने पूर्वुत्र परिशत के जंदर में 50 वर्ष पूरे होने पर पूर्वुत्र के विकास के लिए 8 इस्तम्वों परकार करने पर बल दिया है इस्तम में सांती, बिद्धुत, परिटन, 5G, कनेक्टिविटी, संस्कृती, प्राक्तिक किर्सी, खेल और छमता करिर्माड करती है पूर्वुत्र परिशत क्या है? इसकी स्थापना संसत द्वारा पूर्वुत्र परिशत अधिनियाम 1971 में की गई थी यह सम्मेधानिक सलाहकारी निकाय है, नियंत्रक निकाय यह परिशत पूर्वुत्र छित्र विकास मंत्राले के प्रशाशनिक नियंत्र में काम करता है सनरचनर केंद्री गिरह मंत्राले NEC का पदेन अध्यक छोता है इसमें आठ राज, अर्णाचल प्रदीश, असम, मनी, पुरमेगाले, मिजोर, नागालेंड, सिक्केम, तृपुरा सामेल है पुर्वित्र राज्यों की बीच सायोग और समनबय को बढ़ावा देना, पुर्वित्र राज्यों की बीच अंतराजी विवादों के समाधान के लिए एक मंच प्रदान करना है प्रदानमंत्री ने तुर्प्रा में प्रदानमंत्री आवासी उजना के तहे दो लाग से अधिक लाभारतियों के लिए ग्रह प्रवेश कारकरम का उद्रहातन किया है इसमें बिहार उडी से पश्चमंगाल और जारखन डादी राजे सामिल है आने छेत्री परशदे उत्री छेत्री परशद में हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मील पंजाब राजिस्थान राष्टी राजणी छेत्र दिल्ली केंद सासथ प्रदेश चंडीगड आते है मध्धशेतरी परशद में 46कड उत्त्राखण उत्तरप्रदेश मध्धप्रदेश आते हैं पश्मी छेतरी परशद गुवा गुज्राज महराष्ट करनातक केरन तमेलाडूर कैने साथ परदेश क्वचिरि आते हैं पूर्वी छेत्री पर्षद की बेठक कहा इस वार आयुजद की गई कूल काता में जो पूर्वी छेत्री पर्षद में कौन कौन सी राज जाते हैं बेहार उडिसा पश्चमंगाल और जहारखन आते हैं इनमें उत्री छेत्री पर्षद है मद्र छेत्री पर्षद पश्मी छ चित्री पर्षद और दक्षनी चित्री पर्षद क्या होती हैं चित्री पर्षद की स्थापना कहां की जाती हैं संसत द्वारा राज़ पुनर गठन अधीनियम उननी सो छपन द्वारा इसकी स्थापना की गई इसका अध्यक्षित केंद्री गिरह मंत्री होते हैं और सदस प ऑर सामाजी की उजना की छेत्र में सांजी हित का कोई मामला, सीमा विबाथ, भासाई, अलप बाइस, अल्प और वाया, अन्तराज sigue परिभधन से सम्बंदित कोई भी मामला, राजी पुनरगठन अधिनियम के तहट राज्यो के पुनरगठन से सम्म्दित या, उत्पन्वन Normally वाला कोई मामला यह साम्मिधाने के साम्मिधाने तर निकाय हैं अब आते हैं इसका तीसरा टॉपिक है के अंदर राज्जी संबन जिसमें तीसरे में पहला टॉपिक है साथवी अनसूची में सुधार हाली में कई विशेशक्दों ने भारती सम्मिधान की साथवी अनसूच पुनर्विचार करने का समलथन की आए समयदान के अनुछे-246 के साथ वी अनुछे के अनुछे-246 के तैयं जात वी अनुछे के अंदर राज्य सरकारोंQué संबरती सुची के रूप में निर्दिष्ट करता है अनुशु 248 संसत को अवस्थ सकतियां प्रदान करता है उसे भिशीयों पर आधारित की गई सकतियां होतीं को संदर्वित करती करती है जिस का राज्य सूची या संबर्ती सूची में कोई उलेख नहीं हो अब आते हैं इसमें सूची पढाली को बनाये रखने के पीछे क्या तर्क है जो सूची पढाली बनाई गई है जो राज्य सूची संबर्ती सूची को बनाया गया है उसके मध्य में क्या संबंध है या फिर उसके करने हो तू चोथा संतुलित आर्थिक विकास हे तू और पांच मा उत्तरदाई गवर्णेंस को बनाई रखने हे तू इसके तर्क दिये गए हैं एक तो एक ताव खंडता बनाने के लिए सहकारी संगवायत को बढ़ावा देने के लिए प्रांती पैस्वायत तक को सुनिश् संभरती सूची सूची 3 के अंतरगत आती है संग्सूची सूची उचा संसथ के पास विसेश सकति जैसे लोक विवस्था, पुलिस, लोक स्वास्त, इवं स्वक्षिता, दाव और जुआ आदी, राज सूची 61 विशय सामिल है, मोल रूप से इसमें 66 थे, पहले जब सूचीयों को बनाय गया था तब इसमें 66 विशय थे और बरतमान में 61 है, सूची थर्ड या संबर्ती सूच इसके संबन्द में संसद और राजविधान मंडल दोनों को सामिल की सक्तिया हैं, जैसे सिक्षा, जन संख्या नियंतर, इबंपरिवार नियोजन, आपराधिक कानून, वन जीवों, जानबर सुरक्षा आदी, वन आदी हैं, संबर्ती सूची में बरतमान में 22 बिसय हैं और संसद के बिसेस बहुमत अर्था सदन के कुल सदस्यों का बहुमत वो सदन में उपस्तित तथा मद्दान करने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत की आविश्यक्ता होती है, साथ ही साधन बहुमत के आधर पर आधिराज्यों की विधान सबाओं की सहिमती की भी संसुधन किसके तहट किया जाता है, सम्मिधान के भाग 20 के अनुशेद 368 के तहट, अन्य प्रावधान जिने इस पिक्रिया दोरा संसुधित किया जाता है, राष्ट पती का निर्वाचन और उसकी विधी, संग और राज्यों की कारकारी सक्ति कविस्तार, सुप्रीम कोर्ट कब हुआ, इसकी संरचना देख लेते हैं, सबसे पहले 1861 में, भारती परिशद अधिनियम 1861 के अंतरगत, प्रांती विधान परिशदों का प्रावधन किया गया, इसमें परियाप्त भारती प्रतिने धृत्ति था, 1882 में, लाड रिपिन की प्रिस्तावने निर्वाचित नगरपाल का परिशदों और ग्रामीर जिलाबोर्डों की शुरुआत की, 1909 में, भारती सरकार अधिनियम 1909 में ने प्रांती परिशदों को और अधिकार प्रदान करने की थी, इसे भारती प्रतिने धृत्त में ब्रद्धी हुई, 1909 में, भारती सरकार अधिनियम 1909 में ने प्रिकेंद्री और प्रांती बिश्यों का सीमांकन करके उने प्रतक करके प्रांतों पर केंद्री नियंत्रड में कमी की थी, 1935 में भारत सरकार अधिनियम 1935 ने विधाई सक्तियों की बितर्ण की यूजना को तीन सूचियों में निर्धारित किया था इसे भारती समयधान में बरकरार रखा गया है सतलुज यमना लिंक नहर ये सुर्ख्यों में क्यों रही हर्याडा और पंजाब राभी तथा व्यास नदियों के नजल बटवारे पर किसी भी समझोती पर पहुँचने में विफल रहे हैं इसके कारण सतलुज यमना लिंक का नहर का मुद्धा अभी भी अनसुलजा हुआ है सतलुज यमना लिंक नहर के बारे में यह सतलुज और यमना नदियों को जोड़ने वाली एक परिस्ताविक 214 किलोमीटर लंबी नहर है इसकी योजना पंजाब से अलग हर्याडा राजिक के गठन के बाद 1966 में बनाई गई थी इसमें हर्याडा को राभी व्यास नदियों के अत्रिक्त जल का ओसत वार से खिस्साप्रदान करने का प्रिस्ताव किया गया हर्याडा ने 1980 में SYL नहर के तहट अपने हिस्से का निर्माण कार पूरा कर लिया था इसके विप्रीत पंजाब रिपेरिंग सिध्धानतों और जल के अनुगुडवत अनुपर लब्धता का हवाला देटकर इसे टालता रहा है रिपेरियम सिध्धान्ट के अंसर किसी जल निकाए में सटी भूमी की सुआमी को ये उस निकाए के जल के उपियोग कादिकारे हर्याडा ने तर्क दिया है कि उसके दक्षडी हिस्से को भू जल इस्तर में ग्रावट की कार जल की कमी की समस्या का सामना करना पड़ रहा है अंतर राजी नदी जल विवादों से जोड़ी प्रावधन सम्यधानेक प्रावधन कौन-कौन सी है साथ भी अनुसूची राजसूची विसे क्रमांग सत्रा जल आपूर्ती सिचाई और नहरें ड्रेने जादी संग सूची की विशे क्रमांग 56 में अंतराजी जल विवाद अधिनियम 1956 के बारे में अंतराजी जल विवाद के नियाए निर्णे के लिए अधिकरन का अंतिमा विवाद से समिंद्ध पक्षकारों के लिए बाधिकरी होता है अंतराजी नदी जल विवाद अधिनियम मूल अधिनियम के तहट विवाद निप्टान तन तुको प्रती स्थापित करता है इसके लिए यह है विवाद सवाधान समेती और विवाद निप्टान के लिए एक इस्थाई अधिकरण का गठन का प्राओधन करता है उसका यह भी कहना है कि एराडी ट्रिबूनल 1987 द्वरकिये गई आकलन के बाद भी हरियाणा राजी को जल के उचित हिस्से से बंचित किया गया है इस देखो यहां प्रुमुक अंतराजी नदी जल विवाज जो अभी प्रिजन्ट में चल रहे हैं कोंसर रावी व्यास सत्लुज नदी यह संबंदित है पंजाब हरियाणा राजस्तान से नर्विदा नदी एक संबंदित है मद्रप्रदेश गुजरात महराष्ट राजस्तान से मांडेल या मांडोली महादई संबंदित राजी गोगा करनाटक महराष्ट से किष्णा या संबंदित राजी महराष्ट आंदरप्रदेश करनाटक से पिरियार तमिलाडु किरल से, कावेरी करनाटक तमिलाडु किरल पुदुचेरी, गोधावरी महराष्ट आंदर प्रदेश तेलंगाना करनाटक ओरिश के आदर प्रदेश हैं जो इन नदियों दी गए उनसे सम्मंदित राज जी के बारे में था है अन्ने सुर्खियों में रही सम्मिधान की नौभी अनसूची जारखंड विधानसवा में रेक्त सरकारी पदों और सीबाओं की आरक्षण को बढ़ा का 77% करने की सम्मंद में एक विधियक को मंजूरी दिये हाला कि राजसरकार ने कहा है कि यह विधियक तब लागू होगा जब केन सरकार इसे नौभी अनसूची में सामिल कर देगी नौभी अनसूची को प्रथम सम्मेदान सिंसुदन 1929 सम्मेदान में जोड़ा गया था इसके वीछे काउदिस कुछ कारूनों को मोले कधिकारों के उलंगन के आधार पर नियाएक समीक्षा से बाहर रखना था हाला कि आई आर को हेलो बनाम तमेलाणू राज मामले में सुप्रीम कोट ने अपने नर्णाय में कहा था कि 1973 के बाद नौभी अनसूची में सामिल किये गई कारून मूल ढाची के आधारना के तहक नयाएक समीक्षा के अधीन होगे नौभी से निसूची क्यों आई इसमें क्योंकि जारखन बिधान सवान रिक्त सरकारी पदों और सीवाओं के आरक्षोड को बढ़ा कर सततर परसंड करने के सम्मंदर विधियक परस्तुत किया था आर्मने फोर्सेज स्पेसल पावर एक्ट ग्राय मंतराले ने असम में नागालेंड और मनीपुर के कुछ हिस्तों में आर्मने फोर्सेज स्पेसल पावर एक्ट को हटा दिया है इन राज्जों में सुरक्षा और कानून विवस्था की स्थिती में सुधार की विज़े से कुछ छेत्रों में अस्पा को हटाया गया है यह जो काफी सामय से लगा हुआ था उसमें सुधार की वज़े से इसको हटा दिया गया है इस घोशन के बाद अब इन तीन राज्यों के कुछ हिस्सों में अस्पा लागू रहेगा इसके अलावा अभी अवडाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों तथा जमू कश्मीर में अस्पा लागू है इसके बारे में यह कानून असांथ छित्रों में कानून विवस्था को बहाल करने के लिए ससस्त्रवलों को अस्फा अधिनियम की धारा चार के तहद बिसे सक्तियां तथा चारा च्छे के अंत्रगत उन मुक्तियां प्रदान करता है। कई बार किसी राज्य के अनसासित प्रदेश का पूरा भाग या कोई भाग या हिस्सा उपद्रप के चलके ऐसे इस सती में पहुँच जाता है कि वहां कानून ववस्था बनाई रखना मुस्किल हो जाता है। ऐसे में जब सिविल प्रशासन की सहायता के लिए ससस्तरवलों का उप्योग करना आविस्थे खो जाता है तब वहां असपा की घोषना की जाती है। जय अधीनियम उनिस्वान ठाउन की धारा तीन के तहट किसी राजय है उसके छेत्रों को असान छेत्र घोषना राज्ज के राज़पालों के अन्सासेत्परदेश के प्रशासा किया केंस सरकार दोरा की जाती है। असपा की संदर में इसमें क्या है क्योंकि जहां लगावा तो इन राज्यों में सुधार की संभावना बड़ी है अंतराजी परशत के बारे में हाली में कैन सरकार ने अंतराजी परशत का पुनरगठन किया है अंतराजी परशत के संदर में भारती समयधान के अनुशार राश्टपती अनुशे 263 के तहत ऐसी परशत के इस्थापना कर सकती है साथ ही यह राश्टपती को ऐसी परशत द्वारे निस्पादित किये जाने वाले कर्टब्यों की प्रक्ति को प्रहभासत करने का अधिकार भी देती है 1990 में सरकारी आयो किसी फारिस के आधार पर आई ऐसी को गठन किया गया था यह क्या है इसके बारे में दिखते हैं इसका गठन सम्मिधान के अनुचे 263 के तह राश्टपती के ग्रह मंतरले के अधिन ऐसी परसित की स्थापना कर सकता है यह गयर स्थाई सम्मिधान एक निकाय है जो अनुचे 263 के अंतर गताता है इसकी संरच ना में इसका अध्यक्च प्रधान मंतरी होते हैं इसकी सभी राज्यों के मुख मंतरी और 6 केंदरी मंतरी इसके सदस्थ होते हैं जिन केंदर्शासित प्रदेशों में बिधान सभा हैं उनके मुख मंतरी तिथा बिधान सभा रायत केंदर्शासित प्रशासक भी इसके सदस्थ होते हैं इस्ताई समीती काध्यक्ष केंद्री ग्रह मंत्री होते हैं और इनके आमंत्र सदस्यों के दस केंद्री मंत्री होते हैं। इनके कार राज्यों के बीच बिवादों की जाच करना, उन्हें सलाह देना, एबम दूसरा उन विश्यों की जाच और उन पर चर्चा करना जिनमें दो राज्यों अत्वा राज्यों की संगे के समान सांजी हित सामेलें, नेतियों कारवाईयों की बीच बहतर समानिवाई के लिए इसे भार से करना है भारत नागा युद्ध विराम समझोते की 25 बर भारत सरकार और नैशनल सोसलिस्ट काउंसिल आफ नागालेंड की बीच युद्ध विराम समझोता एक अगस 1997 में प्रभावी हुआ था कई दोर की बारता के बाद 2015 में नैशनल सोसलिस्ट काउंसल साथ एक फ्रेमबर एग्रिमेंट पर हस्ताक्षर किये गए थे हाला कि नागा धोज और एह जावो नागा सम्मिदान पर दोनों पक्षों की भी साय सहमेहती के कारण आइस्पष्ट रूप से सांतिय पिक्री आगे बढ़ने में बिभल रही NSCN IEM ने यह जोर देकर कहा है क की दोनों विश्यों को फ्रेमबर समझोती में सामिल किया गया था इसका अगला पॉइंट है अंत्रों प्रश्यात राजस सुघाटा पोस्ट डेवेल्यूशन रिवेन्यू डेफिसिट अनुदान बित्मंत्राले की वे विभाग ने चौदा राज्यों को पोस्ट डेवेल राज्यों को या कौन सी किस्त है सात्मी राज्यों के यह अंदान रासी किरमिक वित्त आयोगों की सिफार्सों के अनुशार जारी की जाती है इसका उद्दिस अंत्रों पश्चात राज्यों की राज्यों से खात्यों में अंतर को पूरा करना है इस अंदान को प्राप्त क का बिरूद कर रही है स्वायति जिला पर सदे क्या होती है इसके इस्थापना छटवी अनिसूची के तहट की गई इसमें कुछ कारकारी विधाई और नयायक सक्तियां भी दी गई है छटी अनिसूची में असम मेगाले तुरुपरा मिजुरम के जन जाती छेत्रों के प्रश राजपाल दौरमनुनित किये जाते हैं 26 वैक समत अधिकार के जरिये चुने जाते हैं इनका कारकल पांच वर्स का होता है इसकी सक्तियां कौन-कौन सी है पहला राजपाल को स्वायत जिलों के छेत्रों का विस्तार करने और घटाने या उनके नामों को बदलने का अधिका उनकी संधार है 1966 में के अंधर सरकार ने महराश् na कर नातक किरल मैं सीमा बेवाद हो हल करने के लिए महाजन आयोग की स्थाप्ना किए नैंwow ने 244 गौओं को सुप्रीम कोड ने चुनौती दे वेलगामी बरतमान में करनाटक का हिस्सा है हमने इन टॉपिक को कवर किया जो हमने पार्ट 1st, 2nd, 3rd और 4th पार्ट में कवर अब किया गया है और भी आगे के पार्ट में इन सब को कवर करेंगे और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सेर करें, धन्यवाद